प्यारे बच्चों, आज हम आपको एक प्रेरणादायक कहानी सुनाने जा रहे हैं और कहानी का नाम है गधा और धोबी। एक समय की बात है बच्चों, एक गांव में एक धोबी रहता था जो बहुत गरीब था। उसके पास एक गधा था। गधा बहुत कमज़ोर था क्योंकि धोबी गरीब होने के कारण उसको भरपेट खाने पीने के लिए नहीं दे पाता था। एक दिन धोबी जंगल से गुजर रहा था। वहाँ उसे एक मरा हुआ बाघ मिला। मरे हुए बाघ को देखकर धोबी वहीं रुक गया और मन ही मन कुछ सोचकर खुश होने लगा। आपको पता है बच्चों, धोबी क्या सोच रहा था? धोबी सोचने लगा, मैं अपने गधे के ऊपर इस बाघ की खाल पहना दूंगा और उसे पड़ोसियों के खेतों में चरने के लिए छोड़ दिया करूंगा। किसान समझेंगे कि वह सचमुच का बाघ है और मेरे गधे से डरकर दूर रहेंगे और मेरा गधा आराम से सारा खेत चर लिया करेगा। इससे उसकी सेहत भी अच्छी हो जाएगी और वह मेरे काम भी अच्छे से कर सकेगा। धोबी ने तुरंत अपनी योजना पर अमल कर डाला। उसकी योजना काम भी कर गई। लेकिन एक रात गधा खेत में चर रहा था कि उसे किसी दूसरे गधे की रेंकने की आवाज़ सुनाई दी। दूसरे गधे की आवाज़ को सुनकर गधा इतने जोश में आ गया कि वह खुद को रोक नहीं पाया और जोर जोर से रेंकने लगा। जैसे ही गधे ने रेंकना शुरू किया, उसकी आवाज़ सुनकर किसानों को उसकी असलियत का पता चल गया और फिर उन्होंने उस गधे की खूब पिटाई की। गधा बेचारा रोते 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 घर भाग गया। तो बच्चों, इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है? इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें अपनी सच्चाई कभी नहीं छिपानी चाहिए। झूठ कैसा भी हो, सच कभी नहीं छिपता, वो एक ना एक दिन ज़रूर सामने आता है।